हेलो एवरीवन, आप देख सकते हो हम Microsoft Excel को स्टार्ट कर रखे हैं और आज की इस क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा यहाँ पे Microsoft Excel के अंतर्गत यहाँ पे Text Functions के बारे में। ये फार्मूला है Microsoft Excel का, आप देख सकते हो, और सारा Text Function मैं पढ़ाऊंगा जो भी Text Function आपका यहाँ पे होता है। अब Text Function आप देखना ही चाहते हो तो आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये Text Function की पूरी लिस्ट है। ये सारे फंक्शन को मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, इन सारे फंक्शन को मैं एक एक करके आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। अच्छा, उन सभी फंक्शन को मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से यहाँ पे राइट कर रखा है, आप देख सकते हो, और मैं अपने हिसाब से सारे फंक्शन आपको यहाँ पे लास्ट तक बताऊँगा इसमें, ठीक है। सो आइए स्टार्ट करते हैं Text Function को पढ़ना। पहला फंक्शन इसमें दिया है फाइंड फंक्शन। क्या लिखा गया है? फाइंड। फाइंड का मतलब ही होता है प्राप्त करना, ठीक है। सपोज that कि मुझे इस मशीन की स्पेलिंग मैंने जानबूझ के गलत लिखी है, सी एच I N होता है। तो अगर मुझे इसमें से यस का पोजीशन जानना है कि यस कौन से नंबर पे लिखा गया है, तो आप यहाँ पे इक्वल साइन लिखोगे और लिखोगे केवल फाइंड। ओके, आपको फाइंड राइट करने के बाद यहाँ पे कह रहा है फाइंड टेक्स्ट, कौन सा टेक्स्ट फाइंड करना चाहते हो, तो उसको डबल कोट में आप ऐसे राइट कर दो। क्या फाइंड करना चाहता हूँ? यस को फाइंड करना है मुझे, कहाँ पे लिखा गया है, कॉमा दूंगा। इसके बाद पूछ रहा है कि कौन से वर्ड से चाहिए, तो ये जो सामने लिखा हूँ इसी वर्ड में से मुझे चाहिए ना यस को, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। तो अब इसमें से मुझे यस का नंबर यानी कि कौन से पोजीशन पे हो वो नंबर मुझे यहाँ पे मिल जाएगा। ब्रैकेट को बंद कर देता हूँ और एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। तो इसने बताया कि जो मशीन है ना उसमें यस की, यस का पोजीशन क्या है, यहाँ पे थ्री पे राइट किया गया है, तीसरे नंबर पे यस राइट किया गया इसमें, आप देख भी सकते हो यहाँ पे राइट भी है, ठीक है। तो फाइंड क्या करेगा, पोजीशन नंबर बताता है, इसमें जो कैरेक्टर है उसका कौन से पोजीशन पे वो राइट किया गया इस टेक्स्ट के अंतर्गत, ठीक है। तो थ्री नंबर पोजीशन पे आपका यस इसमें राइट किया गया था, इसीलिए रिजल्ट क्या मिला आपको यहाँ पे थ्री मिला है। ओके, अगला फंक्शन आप देखोगे तो यहाँ पे दिया है रिप्लेस फंक्शन। रिप्लेस फंक्शन क्या काम करता है, जैसे फॉर एग्जांपल देखो आप यहाँ पे इसकी स्पेलिंग में मशीन की स्पेलिंग राइट किया गया एम ए एस I N, जबकि मशीन की स्पेलिंग क्या होती है, एम ए सी एच होता है, M S C H I यानी मशीन राइट किया जाता है। और मुझे अभी यहाँ पे इसकी स्पेलिंग सही करना है तो रिप्लेस के माध्यम से मैं इसे सही कर सकता हूँ। इक्वल साइन को लिखूंगा और यहाँ पे राइट करूँगा रिप्लेस, कुछ इस तरीके से रिप्लेस को मैंने राइट किया, देख सकते हो। ब्रैकेट को करना स्टार्ट, कौन सी संक कौन से वर्ड को चेंज करना है, तो इस वर्ड को चेंज करना है ना आपको यहाँ पे, तो इस वर्ड का एड्रेस डाल दो, क्लिक करोगे तो सेल का एड्रेस यहाँ पे आ गया है। अब इसी टेक्स्ट में से कौन से अक्षर को चेंज करना है, कौन सा नंबर पे है अक्षर, अक्षर कौन से नंबर पे है, तो थ्री नंबर पे आप देख सकते हो। यस कहाँ पे राइट किया गया, तीसरे नंबर पे है ना यहाँ पे, तो क्या राइट करोगे थ्री। अच्छा, कितने अक्षर चेंज करना है वहाँ से, तो मैंने कहा सिंगल, केवल एक। यस के जगह पे मुझे क्या राइट करना है, सी राइट करना है, बस इतना ही करना है। तो मैंने वन डाला, कॉमा डालूंगा। इसके बाद इसके बाद कह रहा है कि न्यू टेक्स्ट क्या दिखाना चाहते हो, यस के जगह पे आप क्या वहाँ पे दिखाना चाहते हो, तो डबल कोट में उसका नाम यहाँ पे राइट कर दोगे, क्या दिखाना चाहते हो आप वहाँ पे सी को। सिंपल है बिल्कुल ही। अब क्या हो गया यहाँ पे, इसका मतलब यही है कि जो मशीन है इसमें जो तीसरे नंबर पे यस राइट किया गया है वो एक ही अक्षर है और उसकी जगह पे क्या राइट करना चाहते हो आप, सी राइट करना चाहते हो। बस ब्रैकेट को बंद करना है और एंटर बटन को प्रेस कर दोगे तो आप देखोगे कि ऑटोमेटिकली यहाँ पे मशीन राइट हुआ आपको मिल गया और स्पेलिंग बिल्कुल आपकी सही हो चुकी है। ठीक है, अगला Function इसमें से कैर Function. कैर Function क्या काम करता है, अगर कोई नंबर मिला है आप उसका कैरेक्टर निकालना चाहते हो तो आप सी एच ए आर लिखो, ब्रैकेट को स्टार्ट करो और केवल इसका इस इस सेल का एड्रेसिंग आप वहाँ पे पुट कर दो। तो 90 अगर मैंने पुट किया, इसका मतलब क्या होता है, स्मॉल लेटर आपका यहाँ पे कैपिटल लेटर में क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा। जानते ही हैं कि पैंसठ से चालू होता है आस्की कोड में आपका। ए का मान कितना होता है, 65 होता है, तो जेड का मान कितना होगा आपका, 90 होता है ना। तो 90 आस्की कोड में यानी कि कैर Function ने क्या किया, 90 का आस्की कोड बताया तो कितना बताया, जेड बताया। ठीक इसी तरीके से कोड Function है, कोड Function क्या करेगा, ए का ए का नंबर बता देगा। तो ए का नंबर कैसे बताएगा, लिखोगे C O D E code, bracket को करोगे स्टार्ट और केवल इस सेल का एड्रेस डालेंगे, ब्रैकेट को बंद करके जैसे ही एंटर बटन को मैं प्रेस करता हूँ तो ए का मान आस्की कोड में 65 होता है। आप देख सकते हो यहाँ पे इसने बता दिया यहाँ पे। ठीक है, ओके, सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट दिया लेफ्ट Function. लेफ्ट Function क्या करता है, अगर वेलकम में से मुझे कुछ लेफ्ट से कुछ अक्षर को लेना है तो मैं लिखूंगा लेफ्ट, यहाँ पे ब्रैकेट को करूंगा स्टार्ट, इसी में से लेना है ना, तो कॉम यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और क्लिक करने के बाद मुझे कितने अक्षर पकड़ना है, केवल वो नंबर डालना है। देख सकते हो नीचे लिखा भी है नंबर डालो, तो मैंने कह दिया थ्री। मुझे वेलकम में से केवल तीन अक्षर चाहिए और वो भी लेफ्ट से, तो वेलकम में से तीन अक्षर लेफ्ट से कौन कौन से होंगे, तो डब्ल्यू ई एल हो जाएगा वेल। देख सकते हो वेल यहाँ पे आ भी चुका है। ठीक इसी तरीके से मुझे राइट से अगर वेल में से कुछ लेना है तो सिंपल है, इक्वल साइन को आप सबसे पहले लगा दो, लिखो आप R I G S T right, यहाँ पे राइट करेंगे, राइट को ब्रैकेट को करेंगे स्टार्ट, वेलकम का एड्रेसिंग दे देंगे केवल यहाँ पे, कॉमा डालेंगे। राइट से कितनी वैल्यू आपको लेनी है, तो राइट से मुझे वैल्यू जो लेनी है ना वो लेनी है थ्री वैल्यू, तो मैंने थ्री को पुट किया, ब्रैकेट को बंद किया और जस्ट एंटर बटन को प्रेस करूंगा तो राइट से अगर तीन वैल्यू को लिया था यानी कि तीन अक्षरों को लिया तो ओ एम ई ही होगा आपका। देख सकते हो राइट से मैंने निकाला। ठीक यहाँ पे मिड Function है, मिड मिड मतलब होता है मध्य, तो मैं राइट करूंगा एम आई डी मिड, इस तरीके से M I D mid, bracket को बंद करूंगा। कौन सी संख्या में से मिड निकालना है, कंप्यूटर्स की इस स्पेलिंग से, कॉमा देंगे। मैंने बताया कि मिड जो है ना इसका स्टार्ट मिड पूछ रहा है कि स्टार्ट मिड, मिड बताओ कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो मैंने कह दिया कि तीसरा नंबर है वहीं से मिड स्टार्ट हो रहा है, तो मैंने थ्री पुट किया। अब पूछ रहा है कि कितना वर्ड पकड़ना है, तो मैंने कहा कि थ्री से तीन वर्ड पकड़ो, यानी तीसरे अक्षर जो मिड है उससे केवल तीन वर्ड ही आप मुझे डिस्प्ले करो, बस थ्री कॉमा थ्री डाल दूंगा। ठीक है, बस इतना करने के बाद ब्रैकेट को बंद करके एंटर बटन को प्रेस करूंगा तो तीसरे अक्षर से तीन अक्षर पकड़ा, तो एम से तीन अक्षर पकड़ेगा तो क्या दिखाएगा, एम पी यू। ठीक है, ठीक इसी तरीके से अपर केस दिया है, तो अपर केस मतलब क्या होता है, कैपिटल लेटर में। आप कंप्यूटर को बड़े अक्षर में लिखना चाहते हो तो आप यहाँ पे राइट करो अपर, ब्रैकेट को करोगे स्टार्ट आप यहाँ पे इस तरीके से, और बस इस सेल का एड्रेस डाल देना है, ब्रैकेट को क्लोज करना है और एंटर बटन को प्रेस कर देना है। कंप्यूटर कैपिटल लेटर में लिखा हुआ आपको मिल गया है। ठीक इसी तरीके से नेक्स्ट दिया है लोअर, अगर ये कैपिटल लेटर में लिखा गया है आप इसे स्मॉल लेटर में करना चाहते हो तो क्या राइट करोगे आप यहाँ पे लोअर राइट करोगे ऐसे, ब्रैकेट को करोगे स्टार्ट, बस इस सेल का एड्रेसिंग डाल दो, ब्रैकेट को बंद करो, एंटर बटन को एंटर बटन को प्रेस कर दो। देख लो कंप्यूटर स्मॉल लेटर में दिख गया आपको। कॉन्केटनेट्स, दो अलग अलग वर्डों को जोड़ने के लिए फार्मूले का उपयोग करते हैं। तो देखो अभी गुड भी अलग है, मॉर्निंग भी अलग है, इक्वल साइन दो, लिखो सी ओ एन, किट की spelling C A T E, net की spelling N A T E, okay, bracket को करेंगे start, first letter, okay, first word comma second word, just bracket को बंद, एंटर बटन को प्रेस। आप देख सकते हो कि लिखा हुआ है गुड मॉर्निंग, ठीक है ऐसे। अब ठीक इसी तरीके से अगला दिया है प्रॉपर, हेलो प्रॉपर में नहीं लिखा गया, अगर प्रॉपर में लिखा जाएगा तो एच यहाँ पे कैपिटल होना चाहिए था। सो मैं यहाँ पे लिखूंगा प्रॉपर, प्रॉपर की स्पेलिंग राइट करूंगा, ब्रैकेट को करता हूँ स्टार्ट और हेलो को इसमें ले लूँगा। बस यहाँ पे हेलो का एड्रेसिंग आ चुका है, आप देख सकते हो। बस यहाँ पे ब्रैकेट लगाऊंगा और एंटर बटन को प्रेस कर दूंगा तो हेलो देख सकते हो अब परफेक्ट लिखा हुआ आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है, H E double L O hello, okay. ठीक दिया लेन फंक्शन, इक्वल साइन लिखूंगा, लेन को राइट करूंगा, ब्रैकेट को स्टार्ट करता हूं और यहाँ पे इस कंप्यूटर को, इसमें कंप्यूटर के एड्रेसिंग को केवल लिख दूंगा। लेन का मतलब होता है लेंथ, लेंथ मतलब क्या, लंबाई। इस वर्ड की टोटल लंबाई कितनी है, जैसे कि वर्ड टोटल, इस वर्ड में टोटल कैरेक्टर कितने हैं काउंट करता है। लेन फंक्शन ने क्या किया, कंप्यूटर की सारी स्पेलिंग को गिन के बता दिया। जस्ट एंटर बटन को प्रेस करूंगा तो रिजल्ट मुझे कितना मिलेगा, यहाँ पे आठ मिलेगा, क्योंकि कंप्यूटर की स्पेलिंग में जो वर्ड है कंप्यूटर, उसमें स्पेलिंग में कितने कैरेक्टर होते हैं, आठ। एंटर बटन को प्रेस करूंगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे एट आपको मिल चुका है। ऐसे ही दिया यहाँ पे रेप्ट फंक्शन, इक्वल साइन को लगाऊंगा, रेप्ट करता है रिपीट, रेप्ट मीन्स होता है रिपीट, ब्रैकेट को करूंगा स्टार्ट, जो वर्ड को रिपीट करना है उस वर्ड का एड्रेसिंग दे दो। तो गुड को मैं बार बार लिखना चाहता हूँ, कितनी बार, कम से कम दस बार, तो कॉमा दूंगा, टेन यहाँ पे पुट कर दूंगा, या टेन से ज़्यादा भी चाहिए तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। सपोज दैट कि आपको फाइव चाहिए या टेन चाहिए तो आप ऐसे पुट कर लो, ब्रैकेट को बंद करो और एंटर बटन को प्रेस कर दो। जैसे ही प्रेस करोगे तो देख सकते हो कि गुड टेन टाइम लिखा हुआ आपको मिल चुका है। अगला फंक्शन दिया है ट्रिम फंक्शन। ट्रिम मीन्स क्या होता है, यहाँ पे ट्रिम करता क्या है, अगर दो ही वर्ड लिखे गए हैं, कोई भी वर्ड लिखा गया है, ठीक है, और उसमें दो वर्ड हैं, तो उनके बीच में अगर मान लीजिए स्पेसिंग आपने सिंगल के बजाय दो चार पाँच स्पेसिंग लगा दिया है, और आप उसे सिंगल में कन्वर्ट करना चाहते हो, जैसे फॉर एग्जांपल हैप्पी बर्थडे लिखा है मैंने, लेकिन हैप्पी अलग है, बर्थडे जो लिखा गया वो काफ़ी स्पेसिंग के बाद शो हो रहा है। तो सिंपली आप इक्वल साइन को यूज कर सकते हो आप यहाँ पे और लिखोगे ऐसे ट्रिम, ब्रैकेट को करना है आपको स्टार्ट और इस सेल का केवल एड्रेस ही आपको यहाँ पे डालना है। जैसे ही सेल के एड्रेस को आप यहाँ पे पुट करते हो, ब्रैकेट को बंद करते हो और एंटर बटन को प्रेस करते हो तो रिजल्ट आपको हैप्पी बर्थडे सिंगल स्पेसिंग के साथ आपको देख सकते हो यहाँ पे मिल चुका है। ओके, अब देखोगे इसमें और इसमें काफ़ी अंतर आपको डिस्प्ले हो रहा है। और यहाँ पे अगला Function है एग्जैक्ट Function. एग्जैक्ट का मतलब होता है एग्जैक्टली। अगर दो वैल्यू होंगी, इसमें दो वैल्यू होंगी और इसका आंसर ट्रू एंड फॉल्स में मिलता है। दोनों वैल्यू में अगर दोनों वैल्यू अगर सेम रहेंगी तो आंसर मिलता है ट्रू, ठीक है। अगर दोनों अगर अंतर है तो उसमें आएगा आंसर आपका फॉल्स। मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ, अब देखो ध्यान से। यहाँ पे मैंने लिखा E X A C T exact, bracket को करूँगा स्टार्ट, इसमें दो वैल्यू देखो टेक्स्ट फर्स्ट और टेक्स्ट सेकंड। तो पहले वाले टेक्स्ट को ले लेता हूँ, कॉमा कर देता हूँ यहाँ पे अभी, और सेकंड टेक्स्ट भी ले लेता हूँ। तो इस समय जो रिजल्ट आपको मिलेगा ना, वह रिजल्ट आपका ट्रू आएगा। ट्रू आएगा मतलब क्या, सही आएगा। एंटर बटन को प्रेस करके मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने एंटर बटन को प्रेस किया, आंसर ट्रू आया। आप देख सकते हो अभी ट्रू क्यों आया, क्योंकि हेलो यहाँ पे राइट किया गया है, यहाँ पे भी हेलो राइट किया गया है, दोनों जगह पे सेम वर्ड है, इसीलिए ट्रू आया। सपोज दैट कि मैंने हेलो की स्पेलिंग में थोड़ा सा मिस्टेक किया, सपोज दैट कि मैंने हेलो की स्पेलिंग में मैंने एच ए यहाँ पे डाल दिया, अभी देखो क्या हुआ, फॉल्स रिजल्ट मिला कि नहीं, तो फॉल्स ही रिजल्ट ऐसे शो होगा। अगर मैंने यहाँ पे अभी फिर से उसको सही किया तो आप देख सकते हो कि रिजल्ट आपके सामने ट्रू ही आपको मिल रहा है। सो, देखा आपने कि Microsoft Excel में मैंने ये सारे Text Function आपको पढ़ाया, ठीक है। सो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video, see you in the next video.